नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी प्रसन्न एवं स्वस्थ होंगे। क्या आपको सांप से डर लगता है? अगर हाँ तो बिल्कुल सही है, क्योंकि कुछ सांप बहुत ही जहरीले होते हैं और उनके काटने से मृत्यु तक हो सकती है। लेकिन ये बात सच भी है कि अधिकांश सांप जहरीले नहीं होते हैं। करीब 25% सांप ही जहरीले होते हैं, जिनके काटने से कभी-कभी लाइफ थ्रेटनिंग स्थिति बन सकती है। तो आज हम एक ऐसे कैटेगरी की बात करने वाले हैं जिन्हें हम कहते हैं न्यूरोपैरालिटिक स्नेक बाइट्स। मतलब ऐसी स्थिति जिसमें सांप के काटने से शरीर की नसें, नर्वस सिस्टम अफेक्ट हो जाती है और मरीज को तरह-तरह के लक्षण आने लगते हैं। यह बड़ा ही महत्वपूर्ण है। मैं इसलिए यह बताना चाहता हूँ कि हाल ही में मैंने कुछ ऐसे पेशेंट देखे हैं जिन्हें पता नहीं लग पाया कि उन्हें सांप काटा है, क्योंकि वे अपने लक्षणों को पहचान नहीं पाए। और कुछ लक्षण इतने स्पष्ट होते हैं neuroparalytic snake bite की कि आप अगर उन लक्षणों को देखें अपने में या अपने किसी परिजन में, तो आप तुरंत ही बता पाएंगे कि यह शायद सांप काटने की वजह से हुआ है। तो क्या है वे लक्षण? अगर किसी को अचानक ही पेट में दर्द शुरू हो जाए और हाथ और पैर कमज़ोर पड़ने लगे, खाना निगलने में या लार निगलने में दिक्कत होने लगे, पलकें नीचे की ओर झुक जाएं और आई का मूवमेंट लेफ्ट या राइट करने में दिक्कत होने लगे, तो आपको समझना चाहिए कि शायद यह neuroparalytic snake bite का लक्षण है। मतलब सांप काटने का लक्षण है, ऐसा सांप जो कि आपके नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है। दो मुख्य सांप हैं जो नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करते हैं, वे हैं krait और Cobra. और हमारे सामान्य जीवन में ज़्यादातर krait का सामना अधिकांश लोगों को होता है। तो अगर किसी को ये लक्षण जो मैंने अभी आपको बताए दिखाई पड़े तो समझना चाहिए कि ये शायद krait के काटने से हुआ है और ऐसे मरीज को तुरंत ही अस्पताल लेकर जाना चाहिए, क्योंकि अगर समय पर एंटीवेनम का इंजेक्शन लग गया, एंटीवेनम सीरम का इंजेक्शन लग गया, तो मरीज की जान आसानी से बचाई जा सकती है। और समय पर आप अस्पताल नहीं पहुंचे और लेट हो गए तो कई बार की सांस रुकने की वजह से मरीज के प्राण पर संकट आ सकता है। और मरीज अगर लेट पहुंचता है अस्पताल में तो मरीज को कई बार की वेंटिलेटर पर रखकर सपोर्ट करना पड़ता है जब तक कि एंटीवेनम का असर ना आ जाए और जहर धीरे-धीरे कम ना हो जाए। तो जब भी किसी को अचानक ही इस तरह के लक्षण दिखाई पड़े तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए। ज़्यादातर क्या होता है कि कुछ लोग ज़मीन पर सोते हैं, उनकी आदत होती है, और कुछ लोगों को घर में कुछ काम चल रहा हो जिसकी वजह से ऊपर सोना संभव नहीं होता, रिनोवेशन आदि की वजह से, तो वे नीचे सोए होते हैं। और ख़ासकर बारिश के दिनों में या उसके तुरंत बाद के दिनों में सांप की चहल-पहल ज़्यादा हो जाती है और कई बार वो काट कर आपको निकल जाता है, आपको पता भी नहीं चलता है। जब लक्षण आते हैं तब आपको बड़ी हैरानी होती है कि ये क्या हो रहा है, और डॉक्टर के पास आप जाते हैं तो डॉक्टर को भी समझ में नहीं आता कि ये लक्षण कहाँ से आए हुए हैं, और वो कोरिलेट नहीं कर पाते हैं कि ये सांप के काटने की वजह से हुआ है।
तो अगर आपको इन लक्षणों की जानकारी होगी तो आप डॉक्टर को स्वयं बता सकते हैं कि आप आज रात को नीचे सोए हुए थे, तो क्या ये सांप के काटने से हो सकते हैं। एक पेशेंट के बारे में आपको बताना चाहूँगा, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट केस है, इसे शायद आप कोरिलेट कर पाएंगे। एक 40 वर्ष के व्यक्ति थे, वे घर में सुबह साढ़े चार बजे उठे और उसके बाद वे प्राणायाम आदि करने लगे फ्रेश होने के बाद में। तब उन्हें अचानक महसूस होने लगा कि उनके हाथ और पैर कमज़ोर हो रहे हैं और लार निगलने में दिक्कत हो रही है, पलक थोड़ा थोड़ा नीचे आ रही है, पेट में दर्द हो रहा है। तो उन्होंने अपने घर में बताया तो घर वाले कुछ खास समझ नहीं पाए, यद्यपि घर के लोग भी उस समय तक जाग चुके थे। और धीरे धीरे करके उनकी सांस उखड़ने लगी, तो उन्हें तुरंत ही वे निकट के अस्पताल में लेकर गए और वहाँ पर वहाँ डॉक्टर ने देखा कि अब इनकी सांस टूटने ही वाली है, तो उन्होंने उसे इंट्यूबेट कर दिया और वेंटिलेटर पर ले लिया और उसके बाद उन्हें हमारे अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया गया, क्योंकि उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि ये सारे लक्षण किस चीज़ के हैं। वे सोच रहे थे कि शायद ये जीबीएस नाम की बीमारी के लक्षण होंगे, लेकिन कुछ चीज़ें वो मैच नहीं कर रही थी जीबी, जीबीएस के साथ में। तो मैंने जब मरीज़ को देखा तो उनकी आंखें फिक्स हो गई थी, बिल्कुल किसी तरफ मूवमेंट नहीं था आई का। यद्यपि मरीज समझ पा रहा था लेकिन वो हिला नहीं पा रहा था अपनी आंखों को, हाथ पर तो हिल ही नहीं रहे थे, बिल्कुल जीरो हो चुके थे और पलक भी लगभग गिरी हुई थी। तो मैंने जब पलक उठा के मरीज को पूछा कि आपको किसी सांप ने काटा है, तो वो बहुत ही हल्का सा इंगित कर रहे थे, उसे समझ में तो नहीं आ रहा था लेकिन कुछ कहना चाहते हैं ऐसा महसूस हो रहा था अपनी आंखों से। तो मैंने उनकी वाइफ को बुलाया, मैंने उनसे पूछा कि क्या इन्हें किसी सांप ने काटा है? तो वाइफ ने कहा कि नहीं डॉक्टर साहब, कोई सांप ने तो नहीं काटा, ये तो सुबह सुबह की बात है, अचानक ही सब शुरू हुआ। मैंने कहा थोड़ा गौर से सोचो, सांप ने काटा या नहीं काटा? तो उसने कहा कि हाँ डॉक्टर साहब, ये जब सुबह उठे तो उन्होंने हमसे कहा कि यहाँ सांप है, और उसके बाद इतनी सारी घटनाएं हो गई कि हम भूल ही गए कि सांप दिखा था इनको। हमें नहीं सांप दिखा था, लेकिन इन्होंने एक बार ज़रूर कहा था कि सांप है आसपास कहीं पर, तो शायद इनको सांप काट कर जा चुका था तब तक। तो मैंने कहा कि ये सांप के ही काटने के लक्षण हैं जो आप बता रही हैं लक्षण, और जो मरीज की अभी स्थिति है ये सांप काटने की वजह से है, neuroparalytic snake bite है। और हमने तुरंत उन्हें एंटीवेनम इंजेक्शन लगाए और दो दिन में ही पेशेंट जो है वेंटिलेटर से बाहर हो गया और तीसरे दिन डिस्चार्ज हो गया। तो सही समय पर अगर डायग्नोसिस बन जाती है तो जहरीले Snake Bite के बावजूद भी मरीज की जान आसानी से बचाई जा सकती है। तो जानकारी ही अधिकांश केसेस में बचाव होता है। तो ये थोड़ी सी जानकारी हमने आपको neuroparalytic snake bite के बारे में दी। अगर आपके आसपास किसी को इस तरह के लक्षण आए और या गर्मियों का मौसम हो या बारिश के दिन, दिन हो और मरीज नीचे सोया हो, तो आपको ज़रूर सोचना चाहिए कि ये शायद Snake Bite का लक्षण हो सकता है। इसमें पेट में दर्द एक मुख्य लक्षण है मेरी दृष्टि में, जो अधिकांश पेशेंट में दिखाई पड़ता है। तो यह भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो आपको याद रखना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो उपयोगी लगा हो तो आप इसे अपने प्रियजनों को ज़रूर शेयर करें, इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि समय-समय पर आपको ऐसे ही वीडियो और मिल सकें। बहुत-बहुत धन्यवाद।